दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शनिवार 19 दिसंबर को जनता को गुमराह करते हुए दावा किया कि दिल्ली सरकार ने देश में किसी भी अन्य राज्य की तुलना में अधिक संख्या में कोरोना वायरस टेस्ट किए। मीडिया को संबोधित करते हुए अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली अब कोरोना वायरस संक्रमण की तीसरी लहर से उबर गई है और हर दिन नब्बे हजार कोरोना वायरस टेस्ट कर रही है, जो उनके अनुसार देश में ही नहीं बल्कि संयुक्त राज्य अमेरिका से भी अधिक था। दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कहा, दिल्ली के लोगों के प्रयासों से हमने कोरोना की तीसरी लहर को प्रभावी ढंग से और सफलतापूर्वक पार कर लिया है। ऐसा लगता है कि दिल्ली में कोविड 19 की तीसरी लहर अब समाप्त हो गई है। आज दिल्ली में रोजाना लगभग नब्बे हजार परीक्षण किए जा रहे हैं। यह देश में एक दिन में कोरोना परीक्षण की सबसे ज्यादा संख्या है। हालाँकि अरविंद केजरीवाल द्वारा किया जा रहा यह दावा झूठा है कि रोजाना नब्बे हजार कोरोना वायरस टेस्ट हो रहे हैं। विभिन्न राज्यों द्वारा जारी आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार देश में सबसे अधिक कोरोना टेस्ट करने वाला राज्य दिल्ली नहीं है। आंकड़ों में कहा गया है कि कोरोना वायरस से ताजा मामलों का पता लगाने के लिए सबसे अधिक परीक्षण उत्तर प्रदेश द्वारा किए जा रहे हैं, न कि दिल्ली में। 18 दिसंबर को दिल्ली के अट्ठासी हजार चार सौ परीक्षणों की तुलना में उत्तर प्रदेश में एक लाख पचास हजार छत्तीस कोविड नाइन्टीन परीक्षण किए गए। बता दें कि देश में प्रतिदिन होने वाले कोविड नाइन्टीन परीक्षण की संख्या में मां दिल्ली दूसरे स्थान पर भी नहीं है। बिहार और कर्नाटक ने दिल्ली की तुलना में अधिक परीक्षण किए। बिहार ने शुक्रवार 18 दिसंबर को 1.22 लाख परीक्षण किए, जबकि कर्नाटक में 1.4 लाख कोविड परीक्षण किए। इस, इस, इससे स्पष्ट है कि अरविंद केजरीवाल कोरोना वायरस टेस्ट की संख्या मामले में झूठ बोल।